shiv thakare और mc stan पर आखिरकार क्यों बुरी भड़की हैं Gauhar Khan? चलिए बात करते हैं दोस्तों, स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो दोस्तों, Gauhar Khan ने एक ट्वीट किया है। कल एक वाक्य आपने घर के अंदर एपिसोड की स्टार्टिंग में ही देखा कि प्रियंका के पास एक पूरी बॉटल जो है वो कॉफी की बची हुई है। अब घर में जो है इन लोगों के कुछ चंद दिन रह गए हैं। यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ प्रियंका वो कॉफी की बॉटल अब घर तो ले जाएगी नहीं ना साथ में, तो यहाँ पर उसका ये था कि भाई सब उसको यूज करे, सबके काम में आ जाए तो क्या प्रॉब्लम है। तो प्रियंका को पता है स्टैन कॉफी पीते हैं, तो उन्होंने वो कॉफी ऑफर की कि मैं यहीं पे इसको रख रही हूँ, जिसको चाहिए वो ले सकता है, मुझे तो एक चम्मच चाहिए होती है रोज। तो यहाँ पे दोस्तों mc stan उस बात का भी एक अलग ही नैरेटिव तैयार करते बने उनकी पीठ के पीछे। यहाँ पर गौहर ने लिखा है कि अगर कोई नहीं पसंद है तो प्रिटेंड भी मत करो यार, है ना, झूठ मूठ का के नहीं चलो ठीक है, उसके मुंह के सामने कुछ और। उसके बाद इन्होंने लिखा है किसी की छोटी अच्छाई पर भी पीठ पीछे बोलना दिखाने को कर रही होगी तो फिर एक्सेप्ट ही क्यों किया। आंखों, अ, अ, ही नाकों में इतनी bitching, मतलब, अ, कुछ ही चंद सेकंड्स में इतनी सारी bitching कर डाली दोनों ने, बाप रे। पर, अ, जो है उन्होंने लिखा है उनको नहीं पता it's looking bad on them. Yes, मैं वही चीज कह रही थी कि अगर वो गेम के इस पड़ाव पर आकर भी ऐसी चीजें करेंगे, ये bitching अगर चलती रहेगी तो ये उनके लिए सही नहीं है। प्रियंका का कुछ नहीं जाएगा उसमें, लेकिन उन दोनों के लिए ये सही नहीं है। आप सभी को क्या है क्या है ना, कमेंट्स में जरूर बताइए।